हाय, आज मैं आपको एक ऐसा टॉपिक बताने वाला हूं जो electronics, electronics and telecommunication, instrumentation, computer branch, यहां तक कि IT ब्रांच के स्टूडेंट्स भी सेम टॉपिक को कर सकते हैं। इस टॉपिक को हार्डवेयर बेस्ड भी डेवलप किया जा सकता है और इस, इसी टॉपिक को आप सॉफ्ट, Pure Software भी बना सकते हैं। ये टॉपिक इतना इनोवेटिव है कि आप कहेंगे कि सर आप ये आइडियाज़ लाते कहाँ से हो। तो ध्यान से सुनो इस टॉपिक में क्या है। अच्छा, टॉपिक का टाइटल है PC monitored guard with auto sensing of emergency. तो नाम से तो आपको इतना समझ में आ गया कि यहाँ पे कोई गार्ड या वॉचमैन का कोई तो कॉन्सेप्ट है। अब है क्या चीज़ वो देखते हैं। सपोज ये आपका कॉम्प्लेक्स या सोसाइटी है जहाँ पे आप करंटली रहते हो, जिसमें वेरियस बिल्डिंग्स या विंग्स होते हैं, ठीक है। अब एक गेट हो गया, हमने यहाँ पे एक गेट बना दिया। जनरली क्या होता है, आप सोसाइटी की सिक्योरिटी के लिए वॉचमैन अपॉइंट करते हैं। एक आपने गेट पे बिठा दिया वॉचमैन को, और जनरली हर एक विंग में एक एक वॉचमैन होता है। डे टाइम में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे जो भी मुद्दा है रात की, रात का मुद्दा है कि रात को सिक्योरिटी अलर्ट होती है नहीं होती है, अपना जॉब प्रॉपरली कर रहा है या नहीं कर रहा है, वो फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे होता कैसे है कि अभी मान लो रात है और security guards अपनी अपनी जगह पे बैठे हुए हैं और आपने किसी एक पर्टिकुलर security guard को असाइन कर दिया है कि भाई तुमको थोड़े थोड़े टाइम पर पूरे कैंपस में एक बार एक चक्कर लगाना चाहिए ताकि यहाँ की सब जगह की सिक्योरिटी इंश्योर हो सके। अब वो बंदा या कोई भी, वो बंदा रात को अपनी ड्यूटी प्रॉपरली करता है नहीं करता है, एक ही जगह बैठा रहता है या सो जाता है, हमें कुछ पता नहीं चलता। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम एक ऐसा सॉल्यूशन डेवलप करेंगे, एक माइंड ब्लोइंग सॉल्यूशन बनाएंगे जिससे ये इंश्योर हो जाएगा कि आपका गार्ड ड्यूटी प्रॉपरली कर रहा था। अगर गार्ड ड्यूटी प्रॉपरली नहीं करता है वो भी आपको मालूम पड़ जाएगा कि वो आज रात को उसने काम किया या नहीं किया। अब देखते हैं होगा कैसे। हम गार्ड के पास एक डिवाइस दे देंगे, ठीक है, हमारा हार्डवेयर बेस्ड जो डिवाइस हम डेवलप करेंगे वो उसके पास दे देंगे। और हमें करना क्या है, कैंपस में रेगुलर इंटरवल पर जहां हम चाहते हैं कि गार्ड का जाना ज़रूरी है रात के वक्त या डे टाइम में कभी भी, वहां पर आरएफआईडी टैग्स लगा देंगे, ठीक है। सो हर एक का एक यूनिक आईडी होगा, से वन टू थ्री फोर फाइव।
अब जो guard के हाथ में जो डिवाइस है उसे करना क्या है, रेगुलर इंटरवल पे उस लोकेशन तक जाना है, डिवाइस को टैग के सामने शो करना है, टैग का आईडी डिवाइस में लॉग हो जाएगा और ये जो आईडी इसमें लॉग हुआ है ये वायरलेसली एक रिमोट सेंट्रल पीसी पे ट्रांसफ़र भी हो जाएगा। आपके विसिनिटी में ही एक पीसी होगा, आप सोसाइटी में कहीं भी एक जगह पे रख सकते हैं, वहाँ पर वो आईडी ट्रांसफ़र हो जाएगा। पीसी में एक लॉग बन जाएगा कि किस पर्टिकुलर डेट, किस पर्टिकुलर टाइम पर उसने कौन से जोन का आरएफआईडी टैग स्कैन किया था। तो इस तरीके से डेटाबेस के अंदर पूरा लॉग बनता जाएगा। नाउ एक जोन से दूसरे जोन पे जाने या स्कैन करने के टाइम को आप अगेन डिफाइन कर सकते हैं। सपोज आपने रखा है कि फाइव मिनट्स का टाइम ड्यूरेशन हम देते हैं, ठीक है, तो जैसे ही पहला उसने शो किया यहाँ पे काउंटडाउन टाइमर चालू हो जाएगा। Now watchman को अगेन पाँच मिनट के अंदर दूसरी जगह पे जाना है, उसका आईडी शो करना है, उसका आईडी सिस्टम में लॉग बन जाएगा और ये काउंटर रीसेट हो जाएगा। अब सपोज सेकेंड लोकेशन से थर्ड लोकेशन पे जाने के लिए आपने टेन मिनट का टाइम सेट किया है, तो अब टेन मिनट का काउंटर चालू हो जाएगा, काउंटडाउन। इस तरीके से उसे फोर्सफुली हर जगह पर्टिकुलर टाइम के विदिन जाना ही पड़ेगा। नाउ अगर मान लो क्या होता है कि वो वहाँ पे नहीं पहुँचता है टाइम के विदिन, तो होगा क्या, हमारा सिस्टम क्या करेगा, जैसे ही ये काउंटडाउन ज़ीरो हो जाएगा, सिस्टम का सॉफ्टवेयर एक अलर्ट मैसेज जनरेट करेगा और जो भी वहाँ का एडमिन होगा उसे इमीडिएटली नोटिफिकेशन चला जाएगा। तो एडमिन को मालूम पड़ जाएगा कि वॉचमैन रात को ड्यूटी प्रॉपरली नहीं कर रहा है। अब उस केस में एडमिन के ऊपर है कि वो क्या इंस्ट्रक्शंस देता है, वॉचमैन को कॉल करता है, व्हाटएवर, ये हमारा मैटर नहीं है। अब हमारा एम ये था कि रात को वॉचमैन प्रॉपरली अपनी ड्यूटी को निभाए और हर जगह सिक्योरिटी को मॉनिटर करे, तो वो इससे अचीव हो गया। अगर वो नहीं करता है, टाइम के विदिन नहीं करता है, तो एडमिन को नोटिफिकेशन भी मिल गया और लॉग में एक मार्क भी आ जाएगा कि भाई रात भर में वॉचमैन ने क्या-क्या काम किया और क्या नहीं किया। इसके साथ इसे और इन्हेंस करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, वॉचमैन के हाथ में जो डिवाइस है, सपोज, अच्छा यहाँ पे दो सिनारियो है। पहला कि वॉचमैन के हाथ में हमने जो डिवाइस दिया हुआ है, ठीक है, अगर वॉचमैन किसी लोकेशन पे जा रहा है और उसे वहाँ पे कोई सस्पिशियस एक्टिविटी नज़र आती है, उसे लगता है कि यहाँ पर ये कोई अनवांटेड बंदा है या अनवांटेड पर्सन है या कुछ ऐसा हो रहा है जो उसे फील होता है कि सिक्योरिटी ब्रीच हो रही है, तो वो क्या कर सकता है, सबसे पहले उसे क्या करना है, डिवाइस पर एक की होगा, उस की को जस्ट प्रेस कर देना है। की को जैसे ही प्रेस करेगा अगेन सर्वर को एक नोटिफिकेशन आ जाएगा एसओएस कमांड का। अब सर्वर पे हम जो भी डेवलप करेंगे वो एडमिन को मैसेज भेज सकता है, ईमेल भेजना, कॉल करना, कोई भी चीज़ आप यहाँ पे डेवलप कर सकते हैं। सो फिलहाल हमारा एम है कि वॉचमैन ने एक नोटिफिकेशन भेजा सर्वर पे एसओएस का, जिससे सर्वर ने लॉक किया और उस एसओएस के बेसिस पे, उसकी प्रायोरिटी के बेसिस पे एडमिन को इमीडिएटली नोटिफिकेशन गया और उसके बेसिस पे एडमिन वहाँ पे एक्शन ले सकता है। ये हो गया एक सिनारियो। अब दूसरा सिनारियो, जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि मान लो इस पर्टिकुलर लोकेशन से इस पर्टिकुलर लोकेशन पे जाने के लिए वॉचमैन के लिए आपने फाइव मिनट्स का टाइम डिसाइड करके रखा है। अब कभी-कभी क्या होता है, जो अनवांटेड एक्टिविटीज़ हैं, जो सिक्योरिटी ब्रीच करने वाले पर्सन हैं, वो क्या कर सकते हैं, देखेंगे कि वॉचमैन आ रहा है, छुप करके बैठ जाएंगे और फिर उसके पास जाएंगे और उसको मारेंगे। अब उसको मार करके उन्होंने उसको बेहोश कर दिया, ऐसे मान के चलो हमारा वॉचमैन बेहोश पड़ा हुआ है। अब लेकिन उनको नहीं पता है, ब्रीच करने वाले चोरों को नहीं पता है कि हमने ऐसा कोई सिस्टम यहाँ पे इंस्टॉल किया हुआ है। अब हमारा वॉचमैन बेहोश हो गया है, चोर अपना काम कर रहा है या जो कुछ भी करना है वो अपना काम कर रहा है, ठीक है। इस केस में क्या होगा, अगेन ऑटोमेटिकली एक नोटिफिकेशन जाएगा। अब यहाँ पे ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन कैसे आएगा, बट ऑब्वियस जो हमारा पहला पार्ट हम कर रहे थे कि यहाँ से यहाँ पहुँचने के लिए पाँच मिनट का टाइम है और अगर पाँच मिनट का टाइम में उसका अगला लॉग नहीं आया तो अगेन सिस्टम का ये टाइमर ज़ीरो हो जाएगा और अगेन एडमिन को नोटिफिकेशन जाएगा। तो यहाँ पे हमने दोनों केसेस को ऑटोमेटिकली सॉल्व कर कर लिया है। तो आपने देखा किस तरीके से हमने एक हार्डवेयर बना करके एक सॉफ्टवेयर के मदद से इस पूरे कॉन्सेप्ट को रियलाइज़ किया। अच्छा, EXTC ब्रांच और इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच, इन सब के लिए हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का कॉम्बिनेशन ये ओके है। नाउ अब IT वाले पूछेंगे कि हमारा यहाँ पे कैसे रोल आ, आता है, ये तो यहाँ पे आपने हार्डवेयर इन्वॉल्व किया, तो IT वाले इस टॉपिक को कैसे करेंगे? बहुत ही सिंपल है। करना क्या है, इस डिवाइस को मोबाइल से रिप्लेस कर दो।
अब आपके पास मोबाइल है, मोबाइल पे एक एप्लीकेशन डेवलप करो। मोबाइल का एप्लीकेशन क्या करेगा, वही सारे काम करेगा जो हार्डवेयर कर रहा था। अच्छा, अब यहाँ पे एक छोटी सी प्रॉब्लम है कि जो हमने यहाँ पे टैग्स लगाए हुए हैं वो तो आर एफ I D based है। अब मोबाइल ये रीड कैसे करेगा, इसके दो ऑप्शन हैं। पहला, अगर आपके मोबाइल में एन एफ सी रीडर लगा हुआ है तो आप डायरेक्टली इसी कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ा सकते हैं। तो जब आप मोबाइल को वहाँ पर शो करेंगे तो एन एफ सी रीडर के थ्रू आर एफ I D आपके सिस्टम में आ जाएगा। अगर एन एफ सी रीडर आपके मोबाइल में नहीं लगा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस आर एफ I D को ही हम रिप्लेस कर देंगे, वहाँ पे हम क्यू आर कोड लगा देंगे। सिंपल, दीवार पर क्यू आर कोड चिपका दो। अब वॉचमैन या गार्ड कोड को स्कैन करेगा और यही सारा प्रोसेस रिपीट होगा। बहुत ही सिंपल है। तो सेम टॉपिक कंप्यूटर IT के भी स्टूडेंट्स कर सकते हैं और same topic electronics, electronics telecommunication कोई भी बंदा कर सकता है। ठीक है, तो I hope कि आपको कॉन्सेप्ट पूरा डिटेल में समझ में आ गया होगा। अब इस टॉपिक को डिटेल में देखेंगे कि एक्चुअली हम हार्डवेयर में क्या बनाएंगे, कैसे डेवलप करेंगे, सॉफ्टवेयर साइड पे क्या प्रोग्रामिंग होगा, हर चीज़ डिटेल में देखते हैं। ओके, तो पहले हम देखते हैं कि इसे हार्डवेयर बेस्ड कैसे डेवलप किया जा सकता है। सपोज ये आपके कैंपस का वॉल है जिस पे आपने आर एफ I D tag लगा दिया है। अच्छा, एक चीज़ ध्यान में रखना, आर एफ I D जो टैग होता है वो पैसिव होता है, उसे कोई भी पावर सप्लाई या बैटरी की ज़रूरत नहीं होती है। ठीक है, जो वॉचमैन के पास डिवाइस होगा वो एक micro controller based embedded system होगा हमारा डेवलप किया हुआ। माइक्रो कंट्रोलर से हम एक R F I D reader connect करेंगे जिस पे एक एंटेना लगा होता है, लूप एंटेना। जैसे ही ये R F I D reader tag के नज़दीक जाता है, टैग का आईडी यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाता है। हर एक टैग का वर्ल्ड वाइड यूनिक आईडी होता है। Now ID R F I D reader model में आने के बाद सीरियली माइक्रो कंट्रोलर में पास हो जाएगा। सो हमें माइक्रो कंट्रोलर के U A R T pin को यूज़ करना है। Controller again I will say आप 8051 arduino AVR, PIC कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बनाना है तो आर्म सेवन भी आप यूज़ कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। सो, हमारे पास आईडी आ चुका है। माइक्रो कंट्रोलर उस आईडी का एक कॉपी एलसीडी पर डिस्प्ले करेगा। एलसीडी हम 16 बाय टू कैरेक्टर का लगाएंगे, आपके लिए सॉरी 20 बाय फोर कैरेक्टर भी अवेलेबल है, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, बट इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। एलसीडी पे हम जो आईडी आ रहा है उसका एक कॉपी डिस्प्ले करेंगे और वेरियस इंफॉर्मेशंस के लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं कि सक्सेसफुली लॉग ट्रांसफ़र हो गया या नहीं हो गया, एसओएस मोड के लिए, अलग-अलग चीज़ों के लिए हम डिस्प्ले यहाँ पे यूज़ करेंगे। एसओएस के लिए मैंने आपको बताया था हमें एक की की ज़रूरत है। जब भी ये की एसओएस की guard प्रेस करेगा तो सिस्टम को एक इंटरप्ट जाएगा और सिस्टम उसके बेसिस पे कमांड वायरलेसली रिमोट लोकेशन पे सेंड करेगा। अब डेटा सेंड करने के लिए हमें यहाँ पर वायरलेस मॉड्यूल यूज़ करना होगा। हमारा प्रेफरेंस है कि आप जिगबी यूज़ करो। जिगबी 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे वर्क करता है और इसका जो रेंज होता है 100 मीटर्स का होता है। नाउ 100 मीटर्स का रेंज बहुत ज़्यादा नहीं होता, कम होता है, बट डेमो के लिए ये चल जाएगा। ऐसे बहुत सारे दूसरे जिगबी मॉड्यूल्स भी आते हैं जो 100 मीटर से काफ़ी ज़्यादा, मतलब कि किलोमीटर्स में भी डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बट प्रोजेक्ट का हमें डेमो दिखाना है, प्रोजेक्ट एक्चुअली हमें फाइनल प्रोडक्ट नहीं डेवलप करना है, तो डेमो दिखाने के लिए जिगबी का आप 100 मीटर वाला मॉड्यूल यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ पे और भी दूसरे मेथड्स हैं। आप जिगबी की जगह पे आप वाईफाई भी यूज़ कर सकते हो। थोड़ा प्रोजेक्ट को और एडवांस करना, अगर आपको प्रोजेक्ट को आईओटी बेस्ड करना है तो आप वाईफाई यूज़ करो। आपके कैंपस में वाईफाई का नेटवर्क होना चाहिए। वाईफाई के थ्रू ये इंटरनेट के थ्रू डेटा पीसी पे या सर्वर पे ट्रांसफ़र कर सकता है। आपके ऊपर है, आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। अच्छा, अब एक चीज़ बची है, क्या बची है? Power supply. तो इस सर्किट को वर्क करने के लिए, सिंस ये हैंडहेल्ड डिवाइस है, तो हमें बैटरी ऑपरेटेड पावर सप्लाई बनाना होगा। पावर सप्लाई का सिस्टम जिसको बैटरी से हम इनपुट देंगे और रेगुलेशन के बाद हमें प्लस फाइव वोल्ट की ज़रूरत पड़ेगी, और अगर जिगबी यूज़ कर रहे हैं तो जिगबी को 3.3 वोल्ट भी चल जाएगा, और 3.3 वोल्ट आपको आर्म सेवन के लिए भी लगेगा अगर आप ये यूज़ कर रहे हैं तो। तो ये हो गया हमारा हैंडहेल्ड डिवाइस।
जो वॉचमैन के हाथ में होगा। तो मैं आपको एक छोटा सा समराइजेशन करके देता हूँ। वॉचमैन इस डिवाइस को लेकर के टैग के सामने शो करेगा, टैग से आईडी ट्रांसफ़र होगा आरएफआईडी रीडर में, आरएफआईडी रीडर उससे सीरियल पोर्ट के थ्रू कंट्रोलर को भेजेगा, माइक्रो कंट्रोलर उसका एक कॉपी एलसीडी पे डिस्प्ले करेगा और उसका दूसरा कॉपी जिगबी या आईओटी के थ्रू रिमोट सर्वर पे सेंड करेगा। कंट्रोलर आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं जो भी मैंने बताया इनमें से, और एक हमारे पास एसओएस की है। वॉचमैन जब इसे प्रेस करेगा तो माइक्रो कंट्रोलर एक डिफरेंट टाइप का पैकेट या एसओएस कमांड आप बोल सकते हैं उसे सर्वर पे सेंड करेगा। होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं कि पीसी साइड का सॉफ्टवेयर कैसे होगा और उसका इंटरकनेक्शन कैसे हम करेंगे। सपोज ये आपका सेंट्रल पीसी है जिसे मैं सर्वर बोलता हूँ। पीसी अगर आप आईओटी बेस्ड कर रहे हैं तो लैन के थ्रू नेटवर्क में कनेक्ट हो जाएगा। नेटवर्क आपका इंटरनेट बेस्ड हो सकता है। और अगर आप जिगबी के थ्रू कर रहे हैं तो पीसी के यूएसबी पोर्ट को हम यूज़ करेंगे। यूएसबी पोर्ट से हम एक यूएसबी टीटीएल मॉड्यूल कनेक्ट करेंगे। यूएसबी टीटीएल मॉड्यूल से आपका जिगबी मॉड्यूल कनेक्ट हो जाएगा, द स्मॉल एंटेना। नाउ ये हमें क्यों कनेक्ट करना है? जो वायरलेस डेटा आ रहा है जिगबी मॉड्यूल एक्सेप्ट करके पीसी को सेंड करेगा वाया यूएसबी पोर्ट। अच्छा, यूएसबी पोर्ट क्यों? क्योंकि आज के डेट पे हमारे पास सीरियल पोर्ट नहीं है, तो हमें यूएसबी के थ्रू, थ्रू ही सीरियल डेटा भेजना है। उसके लिए हमें यूएसबी टू टीटीएल कन्वर्टर लगाना होगा। जब आप ये कन्वर्टर सिस्टम में कनेक्ट करोगे तो इसका ड्राइवर पहले इंस्टॉल होगा। ये ड्राइवर ऑटोमेटिकली इंस्टॉल भी हो सकता है या फिर आप नेट से जो भी मॉड्यूल आपने परचेस किया उसके बेसिस पे इंस्टॉल करना होगा। इसके ड्राइवर के थ्रू डेटा सेंड या रिसीव करने के लिए आपको उसके एपीआई फंक्शंस कॉल करने हैं। एपीआई फंक्शंस कॉल करने के लिए आप सीरियल पोर्ट कंट्रोलिंग करेंगे।
मेरा प्रेफरेंस है कि आप पूरे सॉफ्टवेयर को वी बी डॉट नेट में डेवलप करो। आप सी शार्प डॉट नेट भी यूज़ कर सकते हो। सिंस हमारे प्रोजेक्ट में डेटाबेस भी इन्वॉल्व होगा तो आप डेटाबेस के लिए एसक्यूएल सर्वर यूज़ कर सकते हो। वी बी डॉट नेट या सी शार्प डॉट नेट ये विजुअल स्टूडियो का पार्ट है। विजुअल स्टूडियो में सीरियल पोर्ट को एक्सेस करने के लिए built in serial port class है, जिसके थ्रू आप इजीली कम्युनिकेट कर सकते हैं। सो, इसके ऊपर आ जाता है आपका GUI, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, जहां पे आप टाइमर का वैल्यू डिस्प्ले कर सकते हैं, काउंट काउंटडाउन दिखा सकते हैं और भी बहुत सारे फीचर्स जो आपको करना होगा कर सकते हैं। अब हमें ये देखना है कि पीसी का जो सॉफ्टवेयर होगा उसके सब मॉड्यूल्स क्या हैं। तो मैं यहीं पे लिखता हूँ, पहला, सबसे पहला तो हमें असाइनमेंट मॉड्यूल डेवलप करना होगा। नाउ असाइनमेंट मॉड्यूल क्या हो गया, हमने जो भी आर एफ आई डीज वॉल पे इंस्टॉल किए हैं उन आईडी के अगेंस्ट वो कौन से जोन का वॉल है वो हमें डेटाबेस में डालना होगा। साथ में नेक्स्ट आईडी कितने टाइम में आना चाहिए तो आप उसमें टाइम भी ऐड कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा असाइनमेंट। दूसरा हो गया मॉनिटरिंग मोड। मॉनिटरिंग करने मॉनिटरिंग मोड का मतलब क्या हो गया कि कंटिन्यूअसली टाइमर को डिक्रीमेंट करना और साथ में ये चेक करते रहना कि कोई नया आईडी आया या नहीं आया, या फिर एसओएस कमांड आया या नहीं आया। तीसरा, डिसीजन मेकिंग। अगर पर्टिकुलर टाइम के विदिन कोई डेटा नहीं आता है, काउंटडाउन ज़ीरो हो जाता है, तो इमीडिएटली डिसीजन लेना और वाया इंटरनेट या किसी और मीडियम से नोटिफिकेशन जनरेट करना जो कि एडमिन को फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। ठीक है। एसएमएस बेसिकली प्रेफरेंस ये होता है कि आप notification as a SMS send करो। एसएमएस सेंड करने के लिए आपके पास अगेन दो तरीका है। आप चाहे तो यहाँ पे एक हार्डवेयर भी कनेक्ट कर सकते हैं। हार्डवेयर में क्या होता है, एक जीएसएम मोडेम आपको लगाना होगा और उसमें एक सिम कार्ड डालना होगा और उसके लिए एक प्रोटोकॉल डेवलप करेंगे जो कि एटी कमांड्स का प्रोटोकॉल होता है, जिसके थ्रू आप एसएमएस सेंड कर सकते हैं। ये तो लोकल मेथड हो गया। दूसरा एक तरीका होता है कि आप इंटरनेट पे ऐसे बहुत सारी सर्विसेज अवेलेबल होती हैं, आपको ऐसे बहुत सारे एपीआई फंक्शंस मिल जाएंगे जिसके थ्रू आप आपका शॉर्ट मैसेज उसमें पास करके via net as a SMS किसी को भी भेज सकते हैं। अब दोनों में से कोई भी यूज़ करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
तो आपने देखा कि हार्डवेयर बेस्ड सिस्टम कैसे डिज़ाइन किया जा सकता है। अब हम देखेंगे कि अगर इसी टॉपिक को Pure Software बेस्ड डेवलप करना है तो सिस्टम में क्या-क्या इंटीग्रिटी होगी और उसे कैसे डेवलप करेंगे। Pure Software Project बनाने के लिए मैंने आपको बताया कि आपको वॉल पे क्यूआर कोड इंस्टॉल करना है, ठीक है, और यूज़र के पास मोबाइल देना है। यूज़र मतलब कि हमारा जो वॉचमैन या गार्ड है उसको मोबाइल देना है या उसके मोबाइल पे एक ऐप इंस्टॉल करना है जो हम डेवलप करेंगे। मोबाइल का ऐप आप किसी भी लैंग्वेज में डेवलप कर सकते हैं, हमारा प्रेफरेंस है आप एंड्रॉयड स्टूडियो में डेवलप करो, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था कि मोबाइल में बिल्ट इन अगर एनएफसी है तो आप इसके एपीआईज को यूज़ करके डायरेक्टली आरएफआईडी का डेटा रीड कर सकते हैं। अगर एनएफसी नहीं है तो आप इसे स्किप कर दीजिए। हम क्यूआर कोड को स्कैन करके सेम काम कर सकते हैं। क्यूआर कोड बेसिकली एक यूनिक आईडी होल्ड करेगा जो पर्टिकुलर जोन से असाइन होगा पीसी के सॉफ्टवेयर में। वॉचमैन को क्या करना है, फ़ोन को ओपन करके क्यूआर कोड को स्कैन करना है और सारा प्रोसेस वही रिपीट होगा। मोबाइल का सॉफ्टवेयर क्यूआर कोड का आईडी वाया आईओटी, अब यहाँ पे आईओटी नहीं कहना चाहिए, इंटरनेट वर्ड यूज़ करना चाहिए। वाया इंटरनेट हमारे रिमोट पीसी या सर्वर पे सेंड कर देगा। पीसी का हमने ऑलरेडी देख लिया कि इस, इसका मॉड्यूल्स क्या-क्या होना चाहिए। ओके, अब देखते हैं कि मोबाइल पे हमें क्या-क्या मॉड्यूल्स डेवलप करना होगा। पहला, क्यूआर कोड स्कैन करना, स्कैनिंग एंड डिकोडिंग। आपको ऐसे बहुत सारे थर्ड पार्टी सर्विसेज या एपीआईज मिल जाएंगे जो डायरेक्टली कैमरे से क्यूआर कोड को स्कैन करके आपको डायरेक्ट आउटपुट देते हैं। आप उनको अपने सिस्टम में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। दूसरा, कम्युनिकेशन, रिमोट सर्वर के साथ कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करना और डेटा एक्सचेंज करना। तीसरा, एसओएस मोड।
एसओएस मोड में हम बेसिकली यहाँ पर सिर्फ एक बड़ा सा बटन रख सकते हैं जिसे वॉचमैन प्रेस करेगा तो एसओएस का कमांड रिमोट सर्वर पे ट्रांसफ़र हो जाएगा। नाउ एक चीज़ ध्यान में रखना कि मोबाइल इंटरनेट से कनेक्टेड है, पीसी इंटरनेट से कनेक्टेड है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये दोनों एक दूसरे से इंटरनेट से कनेक्टेड हैं। इसके लिए हमें एक वेब सर्वर की ज़रूरत पड़ेगी, तो हम एक वेब सर्वर भी इनकॉर्पोरेट करेंगे। यहाँ पर आपको एक बात ध्यान में रखना है, आप इस सॉफ्टवेयर को एलिमिनेट कर सकते हैं, पीसी साइड के प्रोग्रामिंग को ख़त्म कर सकते हैं। आप चाहो तो वेब सर्वर पे ही पूरा का पूरा एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हो, या फिर वेब सर्वर को सिर्फ एक मीडिएटर की तरह यूज़ कर सकते हो जो मोबाइल से आने वाले पैकेट्स को एक्सेप्ट करे और पीसी की तरफ डाइवर्ट करे। इसके लिए आप ASP.NET में ईजिली एक छोटा सा प्रोग्राम बना करके अचीव कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप वेब सर्वर पे पूरा का पूरा एप्लीकेशन बना सकते हैं, तो उस केस में हमें पीसी की ज़रूरत नहीं होगी। हम अज्यूम करते हैं आपके लिए ईजी भी यही होगा कि आप डेस्कटॉप बेस्ड एप्लीकेशन बनाएं और यहाँ पे सिर्फ रूटिंग का काम करें। तो मैं अज्यूम करता हूँ कि आपने पीसी बेस्ड एप्लीकेशन डेवलप किया है, ठीक है। तो आपने देखा कि किस तरीके से हमने एक बहुत ही सिंपल से प्रॉब्लम को बहुत ही ब्यूटीफुली सॉल्व किया और एक वॉचमैन जिसकी जवाबदारी होती कि वो अपनी ड्यूटी को सही ढंग से निभाए, उसके ऊपर हमने वॉच रखा। तो आप इस टॉपिक को एक और भी नाम दे सकते हो, वॉचमैन वॉचर। इसे आप guard Tour Manager भी कह सकते हो। टॉपिक का नाम जो चाहे वो रखो, ओवरऑल फंडामेंटल यही रहेगा। सो, इसके बारे में और डिटेल में जानकारी के लिए आप मुझे कमेंट करके बताइए कि सर मुझे ये पर्टिकुलर पार्ट नहीं समझ में आ रहा है या हार्डवेयर में मुझे ये चीज़ कैसे अचीव करना है, वो आप मुझे बताओ। मैं आपके लिए एक दूसरा वीडियो बनाऊंगा जिसमें डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा या पर्सनली मैं आपको मैसेज करके भी एक्सप्लेन कर सकता हूं। इसी तरीके के और बहुत सारे अच्छे और इनोवेटिव कॉन्सेप्ट्स के लिए आप मुझे सब्सक्राइब कीजिए, हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।
हे, ऐसे ही ढेर सारे project ideas और कॉन्सेप्ट के लिए आप हमारी वेबसाइट logicinsight.net पर विजिट कर सकते हैं। वहां आपको आपके पसंद के किसी भी टॉपिक पे डिटेल्स मिल जाएंगे और अगर नहीं है तो कमेंट में बताइए। अगला वीडियो सिर्फ आपके लिए ही होगा। तब तक के लिए all the best, bye bye.